आज हम बनाने चाह रहे हैं फीश सूप सबसे पेले कड़ाहे लेंगे कड़ाहे में थोड़ा बटर डालेंगे बटर्मेंट होने के बाद इसमें डालेंगे तेश पत्ता और निम्बू के पत्ते इसी थोड़ा चम्मस से चला लेते हो अब हम इसमें डालेंगे लसुन की कलिया बारिक कटी हुई और अद्रग बारिक कटा हुआ थोड़ा सा पकने देते हैं यह अदर डाला गोल्डन ब्राउन कलर आने के बाद इसमें डालेंगे तेशिकम बारिक कटी हुई यह हमने बारिक कटी हुई पत्ता गोवी डालेंगे इसमें बहुत ज्यादा नहीं पकाना है अब हम इसमें डालेंगे पानी अब हम इसमें डालेंगे पानी अब हम इसमें डालेंगे काली मिश पाउडर और स्वादन उसर नमक अब हम इसमें डालेंगे पानी पाउडर और स्वादन उसर नमक यह डाला नमक अब इसमें डालेंगे फीश और पार्च मिनिट के लिए इसे पकने देंगे फीश डालने के बाद फीश जली ही पक जाती है यह डालें फीश पार्च मिनिट के बाद बंद कर देंगे गैस स्टोव और इस प्रकार हमारी फीश सूप हो गया है रेडी गर्मा गरम सर्व करेंगे बहुत ही टेस्टी बनता है अब जरूर ट्रै किजिए अब हम इसमें डालेंगे हरा धनिया आपको यह रेसीपी पसल दाई होगी तो प्लीज लाइक सब्सक्राइब और शेयर